हेलो दोस्तों, आप सभी का allaboutsocius में स्वागत है और यह samajshastra की IGNOU Series है। इसमें आज हम लोग भारतीय विचारक Anand Kumar Swamy के बारे में चर्चा करने वाले हैं। Anand Kumar Swamy का जन्म 22 अगस्त 1877 में कोलंबो, जो कि ब्रिटिश सीलोन में था और अभी यह वर्तमान में श्रीलंका में है, वहाँ पर हुआ था। Anand Kumar Swamy भारत के एक आरंभिक सामाजिक विचारक थे, जिनका भारतीय samajshastra के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। वे एक आदर्शवादी विचारक थे, अर्थात एक ऐसा व्यक्ति जिसे ईश्वर, अच्छाई के महत्व आदि जैसे जीवन के मूल्यों में ज़्यादा विश्वास हो। इस संबंध में वे विनय कुमार सरकार के बिल्कुल विपरीत थे, जो भारतीय समाज के भौतिक आधार को खोजना चाहते थे। तो विनय कुमार सरकार के बारे में हम लोग अपने लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं। तो अगर आप लोगों को नहीं पता हो कि विनय कुमार सरकार कौन थे या उनका samajshastra में क्या योगदान था, तो आप लोग लास्ट जो लेक्चर है, इसके पहले का लेक्चर, उसको आप लोग देख सकते हैं। इस शताब्दी के आरंभिक दो या तीन दशकों को पुनर्जागरण का काल कहा जा सकता है। विवेकानंद, श्री अरविंद, रविंद्रनाथ टैगोर आदि जैसे गणमान्य व्यक्ति भी भारत की एक आदर्शवादी छवि प्रस्तुत करना चाहते थे। इन लोगों की मान्यता थी कि भारत की महानता उसकी आध्यात्मिकता में है। इस आध्यात्मिक आत्मा को पुनर्जीवित कर भारत न केवल अपनी दरिद्रता और पिछड़ेपन पर विजय प्राप्त कर सकता है, बल्कि भौतिक लोभ और युद्ध तथा हिंसा से उत्पीड़ित पश्चिमी जगत को राहत भी पहुंचा सकता है। Anand Kumar Swamy ने भारत में कला, विशेषकर स्थापत्य कला और वास्तुकला के विकास पर ज़्यादा शोध कार्य अपना किया था। उनके लिए भारतीय कला अपने असंख्य रूपों में न केवल सजावट और सौंदर्य की वस्तु थी, बल्कि उसके द्वारा भारत की उस मानसिकता को समझा जा सकता है जिसकी या जिसमें सृष्टि की एकात्मकता या विविधता में एकता का संदेश हो। यह महान सभ्यता और संस्कृति के लिए अस्थायी प्रमाण पत्र था। अर्थात Anand Kumar Swamy का ऐसा मानना था कि जो भारतीय कला है वह सिर्फ सजावट और सौंदर्य से जोड़ के उसे नहीं देख सकते हैं, बल्कि उसके द्वारा हम भारत की मानसिकता को समझ सकते हैं, जो कि विविधता में एकता का संदेश देती है।
भारतीय कला ने मानव जाति के आदर्शों और मूल्यों को साकार किया है। हमारे देश में जहाँ पर अधिकांश लोग अशिक्षित हैं, कला ने शिक्षा के दृश्य माध्यम का काम किया है। अर्थात कला के माध्यम से हम ऐसी बहुत सारे बातें या बहुत सारे मैसेज होते हैं जो दूसरों तक पहुंचाते हैं। इसने जनसाधारण के लिए महाकाव्यों, पुराणों और दंत कथाओं को शिलाओं, मिट्टी और संगमरमर पर चित्रित किया। इतना ही नहीं, कला ने भारत के धार्मिक मूल्यों को सजो कर रखा है और सभी प्रकार की अभिव्यक्तियों में भारत की एकरूपता को प्रस्तुत किया है। इस तरह देखा जाए तो कठोर तथा कोमल, भयानक तथा मोहक, तर्कसंगत तथा सार्थक आदि विभिन्न पहलू भारतीय कलात्मक अनुभव के अटूट हिस्से रहे हैं। Anand Kumar Swamy ने भारतीय कला के दर्शन की व्याख्या करते हुए कई किताबें लिखी हैं। मुख्य रूप से पश्चिम के देशों में पुराने समय में भारत अपनी संस्कृत की रचनाओं द्वारा जाना जाता था, क्योंकि भारत की पहचान ही इसकी अपनी संस्कृत भाषा से थी। भारत की कला जो कि लगभग चार सहस्त्राब्दियों में विकसित हुई थी, उसके विषय में पश्चिम में एक बहुत ही धुंधली सी अस्पष्ट धारणा बनी हुई थी कि आखिर में भारत की कला क्या है। कुमार स्वामी का मानना था कि भारतीय मूर्ति कला केवल मानव रूपी ही नहीं थी, बल्कि यह भारतीय आदर्शों का वास्तविक खजाना भी थी। शिव नटराज की मूर्ति मात्र मूर्ति कला की एक चरम उपलब्धि ही नहीं है, बल्कि वह मुक्ति अर्थात स्वच्छंदता का प्रतीक भी है। शिव का नृत्य नश्वरता के बंधनों के साथ ही मनुष्य की आत्मा को सांसारिक बंधनों से भी मुक्त करता है। कुमार स्वामी का यह मानना था कि भारतीय और यूरोपीय गोथिक कला में बहुत ज़्यादा समानता देखने को मिलता है। कहाँ की बात हो रही है? भारतीय और यूरोपीय गोथिक कला की। इन दोनों में कुमार स्वामी ने काफ़ी समानता देखी थी। हालांकि W V Havell, Percy Brown आदि लोगों ने भारतीय कला की तरह तरह से व्याख्या की थी, लेकिन कुमार स्वामी ने पहली बार भारतीय कला का विस्तृत दर्शन प्रस्तुत किया था। कुमार स्वामी ने परंपरा और आधुनिकता के बीच स्पष्ट अंतर किया था। परंपरा के युग में सामूहिक जीवन और गुणात्मक उपलब्धियों का महत्व था।
यह विशेषता पूर्व, मध्य पूर्व और पश्चिम के सभी देशों में पाई जाती थी। विश्वव्यापी औद्योगिक क्रांति ने परंपरा के इस युग को बदल दिया। इस नए युग में प्रतिस्पर्धा ने मनुष्य को भौतिकवादी और स्वार्थी बना दिया। कुमार स्वामी ने विज्ञान और तकनीकी का विरोध तो नहीं किया, लेकिन उन्हें इस बात का दुख था कि आधुनिक युग में इनका दुरुपयोग हुआ है। इस नई स्थिति ने मनुष्य को आक्रामक और स्वार्थी बना दिया और विभिन्न राष्ट्र युद्ध और हिंसा के द्वारा एक दूसरे को दबाने का प्रयास करने लगे। पूर्व और पश्चिम की तुलना करते हुए उन्होंने भारत के आध्यात्म और मूल्यों को दूसरों से श्रेष्ठ दिखाने की कोशिश नहीं की है। उन्होंने यूरोपीय, चीनी और अरबी ग्रंथों में पाए जाने वाले रहस्यवाद की साम्यता पर विस्तार से लिखा है। उनकी यह मान्यता थी कि पश्चिमी देशों की भौतिक उपलब्धियों ने पारंपरिक आध्यात्मिकता और रहस्यवाद को दबा दिया था, इसलिए पश्चिम में पुनः आध्यात्मिकता को नया जीवन प्रदान करने में भारत काफ़ी हद तक प्रेरक साबित हो सकता था। विशिष्ट रूप से भारत पूरे एशिया का प्रतिनिधित्व करता था, हालांकि चीनी सभ्यता भी महान थी। उन्हें बौद्ध धर्म ने महान स्वरूप प्रदान किया था। जो चीनी सभ्यता है उसने बौद्ध धर्म को काफ़ी ज़्यादा महानता के रूप में चित्रित किया है। जापान, थाईलैंड, श्रीलंका और कंबोडिया जैसे एशियाई देशों का मार्गदर्शन भारतीय संस्कृति ने ही किया था। अंततः महत्वपूर्ण मुद्दा उन मूल्यों को प्रोत्साहित करना था जो मानव जाति की विरासत थी। आखिर में मानव जाति की विरासत क्या है, इसी पर उनका सबसे ज़्यादा ध्यान केंद्रित था। उन्होंने लिखा कि भविष्य के चुने हुए लोग किसी एक राष्ट्र या जाति के नहीं होंगे, बल्कि वे पूरे विश्व के अभिजात वर्ग के होंगे। उनमें यूरोपीय क्रियात्मक ताकत और एशिया की वैचारिक स्वच्छता का मेल होगा। तो उन्होंने ये कहा है कि जो आने वाला भविष्य है उसमें जो लोग होंगे वह किसी एक राष्ट्र या किसी एक जाति से संबंधित नहीं होंगे, बल्कि वो पूरे विश्व के अभिजात वर्ग होंगे और उनके अंदर यूरोपीय जो क्रियात्मक ताकत है और एशिया की जो वैचारिक स्वच्छता है, इन दोनों का मिश्रण देखने को मिलेगा। इसी संदर्भ में वे यह चाहते थे कि स्वाधीनता के लिए संघर्षरत भारतीय राष्ट्रवादी एक व्यापक दृष्टि अपनाएं।
वे यह भी चाहते थे कि भारत के नवयुवक न केवल स्वतंत्र भारत की बल्कि एक बेहतर विश्व की भी कामना करें जो तनाव और संघर्ष से मुक्त हो। विकास के नाम पर पश्चिमी देशों की नकल करने वाले इन उभरते हुए नए राष्ट्रों को कोई विशेष लाभ नहीं होने वाला है। भारतीय महिला को भारतीय संस्कृति के आधार पर ही अपना स्थान फिर से परिभाषित करना चाहिए। यदि वे पुरुषों के साथ प्रतिस्पर्धा करती हुई आधारभूत मूल्यों को त्याग दें तो वे अपना लक्ष्य कभी भी प्राप्त नहीं कर सकेंगी। कुल मिलाकर उन्होंने पश्चिम को पूर्व या प्राचीन बना लेने की सलाह नहीं दी थी। उन्होंने ऐसा नहीं माना था कि जो पश्चिमी सभ्यता है उसको पूरी की पूरी तरीके से हम अपने पूर्वी जो एरिया है उसमें उसको अपना लें। वे दोनों का एकीकरण भी नहीं करना चाहते थे। वो ये भी नहीं चाहते थे कि जो पूर्व की सभ्यता है और जो पश्चिमी सभ्यता है उन दोनों को एक साथ मिला दें। वे यह चाहते थे कि उन प्राथमिक सिद्धांतों या नैतिक मूल्यों को वे फिर से स्थापित करें जो मानव जीवन का आधार है। उनकी दो महत्वपूर्ण कृतियां हैं, द डांस ऑफ शिवा, यह इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है और बहुत ही ज़्यादा फेमस इनकी ये बुक है। दूसरी पुस्तक है Christian and Oriental Philosophy of Art, जो कि 1974 में प्रकाशित हुई थी। तो दोस्तों, आज ये Anand Kumar Swamy की एक संक्षिप्त परिचय और उनसे जुड़े हुए जो फैक्ट्स हैं इग्नू में वह थे, और उम्मीद है कि आप लोगों को आज का लेक्चर पसंद आया होगा। आप लोग ऐसे ही पढ़ते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।